नमस्कार किसान सातियों किसान सातियों मैं आपको इस वीडियों में बताऊंगा नासिक मंडी प्याज के भाव के बारे हैं क्योंकि दोस्तों नासिक मंडी को लेकर एक नई प्यास को लेकर एक प्यास की जो सबसे बड़ी मंडी बानी जाती है नासिक मंडी तो वहां से दोस् तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब करें फैल आकन को प्रस्ट करतें तो चलिए दोस्तों बीडियो को सुकत है जैसे कि दोस्तों आप ये अपडेट है ये अपडेट अभी अभी डिरेक्ट ही नासिक मंडी से निगल गया रही है इस पर लिखा गया हुआ जो प्याज के खर्चा है वो आएगा लाने में पांच रुपए का जो खर्चा है भर जाएगा दोस्तों तो दिल्ली की मंडियों में 84 रुपए प्रतिकी लोग को इसाब हो जाएगा और जो होल्सेलर होते हैं दोस्तों जो होलसेलर बेचेंगे वह 80-90-105 रुपए तक बेचेंगे और द देखा गया हुआ है खर्च मौसम में होने वाली जो फासल है जो प्याज की फासल है वो अब तक बाजार में आ जाती थी लेकिन देश के बवाई होने के कारण दोस्तों वहाग पार क्या हुआ जब वाई का टामता तब भी पानी वर्स गया तो दोस्तों इसलिए 15 दिन दे मंडिया है उन्हें अगर नया प्याज चाहिए तो उन्हें दोस्तों दिसंबर तक का इंतजार करना पड़े या दिसंबर तक ही नया प्याज आया तो दोस्तों अभी 5-6 दिनों के लिए मंडिया सारी के सारी वंध है क्योंगी दोस्तों दीपाली है और दीपाली के लिए अभी जो छुटी मंडियों की चल लिए तो 5-6 दिनों के लिए सभी मंडियों में अभी अबकास चल ला है तो दूस्तों हो सकता है आने वाले दिनों में प्याज में बहुत ही ज़्यादा तेजी देखने को मिल सकती है